केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नजर खुद को इंडिया गटबंधन का नेता साबित करने पर तुले हैं तो वह इंडिया गटबंधन पहले ही दिन से कई चुनातियों से जूज रहा है जैसे इसके घटक दल कई राज्यों में एक दूसरे के सबसे बड़े प्रतिद्वन्दी है और वे एक दूसरे के विरुद च चल गया था कि गटबंधन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है इसके बाद बैठक में शामिल होने से इंकार कर ममता बनर जी ने अपनी नाराज़गीज जाहिर की है हाला कि उन्होंने सफाई देते वे कहा कि बैठक कब और कहा हो रही है इसके बारे मोने कोई जानकारी नहीं थी इसके विपरेट कॉंगर्स की तरफ से कहा जा रहा है कि सभी नेताओं को बैठक की सूचना दे दी गई थी ममता बनर जी की सफाई और कॉंग्रेस की चुनाव ने गटवंधन की पोल खोल कर रख दी है चौती बैटक में शामिल ममता बनर जी नहीं हुई तो वहीं खड़के को पीम पत पर उमीदवार घोशित का इंडी गटवंधन के में बवाल मचा दिया इससे पहले 5 विदान सवा में चुनाव पर कॉंग्रेस की हार पर ममता बनर जी से सवाल खड़ा करते हुए उन्होंने दो टूक कहा कि ये जनता ही नहीं कॉंग्रेस की हार है कॉंग्रेस की हार जमिदारी एटिटीट को लेकर हुई है वहीं जनता दल यूनाइटेट का कहना है कि कॉंग्रिस के घमंड की वज़े से हार मिली है वहीं पशिमंगार में कॉंग्रिस के प्रदेश अधियक्षादी रंजन चौधरी ने सीधे टीमसी प्रमुख ममताब अनरजी को निशाने पर लेते हुए यहां तक कह दिया कि ममताब अनरजी अलाइंस ही नहीं चाती वो मोदी की सेवा में लगी हुई है उन्होंने कहा कि त्रिणमूल कॉंग्रिस ने पशिमंगार में अलाइंस में सहियोगी कॉंग्रिस को सिर्फ दो लोग सवा सीटों पर चुनाव लड़ने की कोशिश की है सूत्रों ने ये बताया था जो कि 2019 के चुनाव में ममताब अनरजी की पार्टी टीमसी ने राज़्य में 33 प्रतीशत वोट हासल किये थे और बाई सीटे जीती थी ऐसे में टीमसी चाहती है कि बंगाल में वो प्रमुख पार्टी है और उसे सीट बटवारे पर अंतिम फैसला लेने का अधिकार दिया जाना चाहिए टीमसी के इस फॉर्मुले पर कॉंग्रेस ने कड़ी आपती चाता ही है प्रदेश अध्याग शाधिर एंजिन चौधरी ने कहा पता नहीं किसने ममता से भीख मांगी है हमने तो कोई भीख नहीं मांगी ममता खुद ही कह रही है कि वो गटबंधन चाहती है हमें ममता की दया की कोई जरुरत नहीं है हम अपने दम पर चुनाव लड़ सकते हैं गटबंधन इंडिया नैशनल डेवलप्मेंट इंक्लूसेव अलाइंस यानि की इंडिया गटबंधन की अस्तित्व में आने के तुरंत बात सही इसमें आम आदमी पार्टी की मौजूद्गी को लेकर सवाल उठते रहे हैं कॉंग्रेस की दिल्ली और पंजाब स्टेट यूनिट्स इसके खिलाफ खुल कर उतर आई है तो वही सीट बटवारा कैसे होगा ये भी गटबंधन की शिरुवात से लेकर अब तक अंसुल जी पहेली बनी हुई है साथ 2019 के लोकसभा चिनाव की बात करें तो कॉंग्रेस बाइश दर समलब 6 फीजदी वोट शियर के साथ बीजेपी के बाद दूसरे सबसे बड़ी पार्टी बनकर उबरी थी आम आदमी पार्टी के वोट शियर 18 अदर समलब 2 फीजदी रहा था दिल्ली के साथ में से पांच सीटों पर कॉंग्रेस के उम्मीदवार दूसरे नम्मर पर रही थे जबकि आम आदमी पार्टी दो सीटों पर दूसरे नम्मर पर रही थी वोटों के लिहाज से देखे तो कॉंग्रेस को तब 19,53,900 वोट मिले थे आम आदमी पार्टी को दिल्ली में कुल 15,71,687 वोट मिले थे कॉंग्रेस प्रवक्ता अलकालांबा ने पार्टी की रास्ट्रे अध्यक्ष मालिकार जुन खड़ के और राहुल गांदी के साथ दिल्ली के नेताओं की बैठक के बाद कहा था कि पार्टी सभी साथ सीटों पर चुनाव लड़ेगी कॉंग्रेस की ओर से अलकालांबा के इस बयान को लेकर बाद में सफाई भी आई लेकिन चरचाए ये भी रही कि दिल्ली कॉंग्रेस के नेताओं सभी सीटों पर अकेले चुनाव मैदान में उतरने के पक्ष में है इसका पीछे दिल्ली में आम आदमी पार्टी से प्रतिद्वन्दिता और गट बंधन कर केजरिवाल की सरकार बनवाने के बाद के खटे अनुभवी नहीं 2014 की तुलना में 2019 के चुनाव में पार्टी के प्रदर्शन का चड़ा ग्राफ भी है कॉंग्रेस ये भी जानती है कि लोकसभा चुनाव के आकड़ों में भारी रहने की बावजूद अगर केंदर शासत प्रदेश की सत्ता पर काबिज होने के आधार पर आम आदमी पार्टी को दिल्ली में अधिक सीटे देने के लिए तयार हो जाती है तो पंजाब में भी मुश्किल होगी फिर आम आदमी पार्टी पंजाब में भी यही फॉर्मूला लागू करने की मांग करेगी जहां उसकी ही सरकार है 2019 के चुनाव में कॉंग्रेस को पंजाब की 13 में से 8 सीटों पर जीत मिली थी आम आदमी पार्टी तब एक सीट पर सिमट कर रहा गई थी कॉंग्रेस अगर दिल्ली में कम सीटों पर मान भी जाए तो आम आदमी पार्टी पंजाब में कम सीटों पर मान जाए इसके आसार नहीं के बराबर है इंडियागट बंधन की ओर से सीर शेरिंग फॉर्मूले को लेकर अभी आधिकार एक रूप से कुछ भी नहीं कहा गया है ऐसे में देखना होगा कि दिल्ली का पेच किस फॉर्मूले से सुरज़ता है अगर पवार की बात के मुतावित आम आदमी पार्टी कॉंगर्स को तीन ही सीर देती है तो क्या देश की सबसे पुरानी पार्टी सबसे नई पार्टी के इस फॉर्मूले को मान लेगी तो वहीं इंडियागट बंधन की बैठक में जैसे ही ममता बनर्जी ने मलिका अर्जुन खडगे का नाम पुर्धान मंत्री उमीदवार के लिए आगे क्या तो वहीं चौथी बैठक से लालू प्रसाद और नितीश कुमार नाराज हो गए वे प्रेस कॉंफरेंस में भी शामिल नहीं हुए है राजनेतिक पंडितों के अनुसार इंडिया गटबंधन की चौथी बैठक के बाद जेडियू ने अपनी चुनावी तैयारी की अलग से पूर्य योजना बना ली है जेडियू ने अरणाचर प्रदेश में चुनाव लड़ने का अलान करते हुए प्रत्याशी घोशित कर दिया है जेडियू के इस कदम को नितीश की गटबंधन से नाराज़ी के तौर पर देखा जा रहा है जेडियू ने हाल ही के दिनों में कुछ ऐसे कदम उठाई जिसमें लग रहा है कि जेडियू इंडी गटबंधन से कटा कटा है जेडियू के ओर से मुंगेर लोकसवा सीट से ललन सिंग और दर्भंगा से संजे जाज चुनाव लड़ेंगे देवेश्यंद्र ठाकुर को सीता मड़ी से चुनाव लड़ेंगे नितिश कुमार इस बात को पहले ही स्ताफ कर चुके है जेडियू भी इनके नामों को हरी जंडी दे चुकी है जेडियू के इस कदम को नितिश की गटवंधन से नाराजगी के तौर पर देखा जा रहा है बिहार के सीट फॉर्मुले पर जंता अदल युनाइटेड और रास्ट्री जंता अदल सहमत होते हैं या नहीं ये देखने वाली बात होगी बिहार में इस बार लेफ्ट भी मजबूत स्थिती में हैं ऐसे में कॉंग्रिस को 12 सीटे मिल पाएंगी या नहीं ये भी कहा जा सकता है नहीं कहा जा सकता विहार में लोकसवा की कुल 40 सीटे हैं कॉंग्रेस इस राज्यों में 10 में से 12 सीटों पर दावेदारी ठोक रही है चालिस लोकसभा शेत्रों वाले विहार में कॉंग्रेस कम से कम 12 सीटे चाहती है कटिहार, किशन गंज, पोर्णिया, कटिहार, औरंगबाद, भागलपुर, बकसर, सासरा, मोतिहारी, वालमिकी नगर, नवादा और पटना सीटों पर कॉंग्रेस लड़ना चाह रही है उतरप्रदेश में कॉंग्रेस 80 सीटों में से 40 लोकसभा सीटों पर दावेदारी ठोक रही है कॉंग्रेस यहां सीटों से समझाता नहीं करना चाहती है लोकसभा चनाव 2019 में कॉंग्रेस यूपी से महज एक सीट जीत पाई थी राहुल गांदी अपना गड़ अमीठी संसदी शेतर हार गए थे सोनिया गांदी राइबरेली लोकसभा शेतर से कॉंग्रेस को एकलोती सीट दिलाने में काम्याब हो गई थी कॉंग्रेस पार्टी उन सीटों पर जोर दे रही है जहां भरोसा है कि मजबुत स्थिती में हैं कॉंग्रेस उन सीटों को छोड़ रही है जहां वो कमजोर है यूपी की 40 सीटे कौन सी होंगी इससे लेकर मन्थन जारी है कॉंग्रेस का तर्क है कि लोगसभा चुनाब 2019 में कॉंग्रेस पार्टी की वोट शेरिंग बढ़ी है समाजवादी पार्टी ने भोज़न समाज़ पार्टी को परियाप्त सीटे दी थी ऐसे में कॉंग्रेस भी राज्यस सीटों के लिए अपनी दावेदारी ठोक रही है अब कॉंग्रेस के इस फैसले पर अखिलेश यादव और बसपा सहमती देते हैं या नहीं भी देखने वाली बात होगी और ऐसा भी हो सकता है कि सपा सब इस सीटों पर अपनी दावेदारी ठोके यूपिक में कॉंग्रेस पार्टी की कुछ भरोसे मंद सीटे हैं उन सीटों पर कॉंग्रेस अपने प्रत्याश्यों को हर हाल में उतारेगी अमरोहा, सहारनपूर, लखीमपूर, खीरी, बिजनौर, मुरादबाद, लखनो, राइबरेली, अमिचिवार, बारबंग की लोकसबा, शेत्रों में कॉंग्रेस अपने उमीदवार जरूर उतारेगी इन सीटों पर समाजवादी पार्टी का भी दमखम ठोकेगी इन राजियों में अलसंख्याग वोटरों की बड़ी तादात है, कॉंग्रेस और सपा दोनों को इनी सीटों पर भरोसा है, सपा भी इन सीटों को अपना मानती है, कॉंग्रेस अमनीपूर से महाराच्च तक भारत जोडों नियाय यात्रा पर जोर दे रही है अभी इनडिया गटबंधन के लिए समीकरण ऐसे बन रहे हैं कि शेत्रे पार्टियां कॉंग्रेस को परियाप्त सीटे देने के लिए तयार नहीं है, कम सीटों पर कॉंग्रेस अपना पन समझोता नहीं करेगी और नहीं अपना अपमान मानना को तयार होगी